सत्यों जोहार आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ आधिवासी पहचान को लेकर आधिवासी पहचान क्या है? हम आधिवासी भारत के हैं प्रथम निवासी अब ये जो हम आधिवासी भारत के हैं प्रथम निवासी इसको खतम करने के लिए लंबे समय से अलग अलग तरीके से शड्यंत्र चल रहा है जिसको हमें समझने की जरूप है यह इसलिए जरूरी है कि इस शड्यंत्र को नहीं समझते हैं हम लोग इसलिए हम लोग आदिवसी मतलब आपने आपको हीन भौना से ग्राशित समझते हैं, मसूस करते हैं और हम लोग भगना चाहते हैं आदिवसी समाज से हम लोग अपने आपको आदिवसी बोलना नहीं चाहते हैं बहुत सारे लोगों को खासकर युवाओं को मैं देखता हूं युवातियों को देखता हूं कि वो लोग अपना नाम के साथ गोतर या टोटेम सरनेम नहीं लिखना चाहते हैं वो सरनेम चुपाते हैं ताकि दुसरों को पता ना चले कि वो आधिवासी है तो क्यों ऐसा है? वो इसी लिए है कि हम लोग आधिवासी पास्चान को नहीं समझते हैं आदिवासी का क्या मतलब है आदिवासी सब्द को एक शड्यंतर के तहट ऐसा पोट्रे किया गया है ऐसा दिखाया गया है कि आदिवासी का मतलब अनपढ़, गमार, जाहिल, पिछड़ा, नीच और आदिवासी समाज को ऐसे दिखाया गया है जैसे वो एक कूड़ा का धेर है तो हमारे आदिवासियों के मन में यही चीज बैठ गया है कि आदिवासि समाज एक खराब समाज है, पिछड़ा समाज है, जंगली समाज है, पीने वाला समाज है, सब तरफ से नीचा दिखाने का कोशिश किया गया है और उसको हम लोग मान लिए हैं क्यों कि इस सड्यांतर को हम लोग नहीं समझते हैं, क्यों ऐसा किया गया, वो इसलिए किया गया है कि आर जी लोग जब बाहर से आये हमारे देश में, तो वो लोग जो है कि देखे कि यहां तो पहले से लोग रह रहे हैं, आदिवासि लोग, अगर इनको खतम नहीं किया निवासि हम है ऐसा, कैसे हो घोसना कर सकते थे, इसलिए उन्होंने हमारा पहचान को खतम करने के लिए सड्यांतर किया, और उसी सड्यांतर के ताहट लंबे समय से चल रहा है, अलग अलग लोगों ने आदिवासियों को अलग अलग नाम से पुकारना सुरू किया, सबसे प अधिरे अबरिजिनल सब्क कहथां खतम करके ट्राइब सब्स उपियोग किया, ट्राइब याली सब्द है दुसरे दर्जे के लोग हैं इस तरह का ट्राइब सब्स का आत कर आतर दूसरे दर्जे के लोग हैं, उसको करने के बाद में ये जैपाल से मुंड़ एक ब्यक्ति जिन्होंने कहा कि हम आदिवसी हैं, हमें आदिवसी बोलो, समिधन सभा में भास हो रही थी, जब भारत का समिधन बनाया जा रहा था, तब उन्होंने बार-बार कहा कि हम आदिवसी हैं, हम अपने अपको गर्व से आदिवसी कहते हैं, और हमें आदिवसी शब्द ही पसंद ह लेकिन उस समय में याद रखिएगा कि गांधी कंदी ने क्या सब्ध उप्योंक्या हमारे लिए जंगल जन लोग जंगल के लोग ऐसा सब्द उप्योग किया उसके बाद अम्बितकर भी अपने एक भासन में कहते हैं कि ये आसब्भे लोग है इनके लिए सरकार को कुछ करना चाहिए तो इसी से अब समझ सकते हैं कि वो डाक्टर भीमरा अम्बितकर भी आदिवासियों को किस तरह से देखते थे जब कि वो खुद दलित समाज के थे वो खुद उन्होंने चुआ चुँता और अत्याचर बहुत साह था उसके बाद भी अधिवासियों के लिए असब्भे सब्द का उप्योग किया उसके बाद में बाद के दिनों में आप देखिएगा तो आरेसे रास्ट लिए उसके आलावे इनका कोई पहचा नहीं है उसी तरह रस्टि अनुसुचित जन जाती आयोग क्या बदाए अदी वास्यों के बारे में उसने परिभासा दिया कि आधिवासी मतलब यह लोग ज्यकि जंगली लोग है मास खाने वाले लोग है दारूपिने वाले लोग है नित्य में लीन रहने वाले लोग है, इस तरह का उन्होंने हमारे बारे में परिभासा लिखा, और आज के समय में देश के पधारमंति नरेंदर मोदी क्या बोलता है, बोलता है वन बंधु है, और हमारे लिए वन बंधु योजना करके उन्होंने योजना शुरूप की, यह मानसा नहीं हमारा विकास करना लेकिन हमारा आस्तितों खतम करना था कि धिरे धिरे हम भूल जया अपने अपको आदिवासी बोलना लेकिन इस से भी सबसे बड़ा सद्यांतर हुआ वो समिधान में हुआ जिसको हमें समझना चाहिए समिधान का जब मसादा त्यार हुआ था उसका आनुचेत 13 का उप आनुचेत 5 में अबोर्जिनल अंग्रेजी में सब्द उप्योग किया था हिंदी में आदिवासी लेकिन इस सब्द को हटाने के लिए डक्टर भिम्रा आमेतकर ने अपने 80 चोटी एक कर दिया उन्होंने समिधान सभा का जो प्रोसीजर है उसमें कहा है उसमें आप पढ़िएगा वो कहते हैं कि आदिवासी शब्द अबोर्जिनल सब्द का कोई अर्थ नहीं है अब बताए वो बाहर में विदेश में पढ़े थे और उनको अबर्जिनल सब्द का कोई अर्थ पता नहीं था उनको पता था उनको समझ में आ गया था कि अगर आदिवासी उनको अबर्जिनल सब्द लिख दिया गया समिधान में आदिवासी सब्द लिख दिया अभी निर्नाय लेने वाला था उस दिन ऐसे समय निर्नाय लिया जब मारंगों के जाएपाल सी मुंडा दिली में उपसित नहीं थे तो यह एक बड़ा सर्जयंतर का हिसा था इसमें यह भी आपको समझना है कैसे समिधान में अनुसुचित जन जाती सब्द डालके हमें जाती ब्योस्था में गुसाने की कोशिस की गई है अब अंग्रेजी सब्द को गाउर कीजिए दलितों के लिए अनुसुचित जातियों के लिए सेडूल कास्ट अंग्रेजी सब्द का सेडूल कास्ट का हिंदी ट्रांसलेशन अनुसुचित जाती है सेडूल ट्राइब जो है उ कि देश का कौन सा हिंदी अंग्रेजी डिक्सनरी है जिसमें अंग्रेजी शब्द सेडूल ट्राइब का हिंदी ट्रांसलेशन या अनुसुचित जन जाती है कोई भी डिक्सनरी खोल के मुझे बताईए तब मैं मान जाओंगा कि सामिधान बनाने वाले लोग बहुत विद्वान थे तितने बड़े बड़े विद्वान लोग जो है कहां से ये सब्द खोज के लाए कौन सा डिक्सनरी से ले के आए सेडूल ट्राइब का हिंदी ट्रांसलेशन अनुसुचित जन जाती ये कोई डिक्सनरी का बात नहीं है सात्यों यहां पर आदिवासियों को जाती बिवस्था में डालने का बात था और उसी के बाद आदिवासियों को जाती सेटिफिकेट दिया गया और आज देखिए 70 साल से हम लोग जाती सेटिफिकेट ले रहे हैं तो हमारे दिमाग में क्या घुजरा है हम लोग भी जाती बिवस्था में आते हैं इसलिए आज लोग बोलते हैं अपने आपका पूछेंगे आपकों समुदाइस आते हैं तो कहते हैं मैं जो है मुंदा ज जाती बिवस्था से बाहर हैं इसका सबसे बड़ा उधारन है सोश्योलोजी के स्टेडी बताता है कि देश में जो वर्ना और जाती बिवस्था है उसके अंतरगत तीन हजार जातिया और पचीस हजार उपजातिया है उसमें जो है सनातन हिंदु धर में सिर्फ एक जाती ब्रह्मन जाती ही पुजारी बन सकता है जबकि आदिवसी समाज में देखेगा पूरा देश में 744 आदिवसी समु है अलग अलग उराओं हो मुंडा खाडिया संताल गोंड इस तरह का 744 इनके अपने अपने पुजारी है जैसे मुंडा खाडिया उराओं उसको जो है कि बोलते हैं पहान संताल बोलते हैं नाइके बाएगा जो है कि अपना पुजारी को बाएगा ही बोलते हैं हो लोग बोलते हैं देवरी तो यदि हम वाना जाती ब्रह्मन नहीं होता तो इसलिए ये एक बहुत बड़ा अंतर है जो बताता है कि हम वर्न और जाती विवस्था में नहीं आते हैं वर्न और जाती विवस्था के बाहर हैं इसलिए हम लोगों को जाती सेटिफिकेट नहीं दिया जाना चाहिए लेकिन इस बात को हमारा कोई भी नेता पा जो भी समुदाय से आते हैं, गोंड से आते हैं, बैगा से यह लिखा जाना चाहिए, आदिवासियों को जाती सर्टिफिकेट देना, आदिवासि आस्तित्वा के साथ खेलवाड करना है साथियों, इसलिए आप आवाज उठाए, हमारे नेताओं को भी बोलिए, हमारे है, उसका सबसे बड़ा मुद्दा है, वो आदिवासि पहचान, हम भारत देश के असली निवासि है, इस बात को भारत सरकार बार बार इंकार करती रही, यूएन में जाके भारत के प्रतिनिती बोलते थे, कि भारत में कोई आदिवासि नहीं राते हैं, आप सोचिए, जिस देश में 10 करोड आदिवासि राते हैं, उसके बारे में यूएन में जाके ये बोलते हैं, कि कोई आदिवासि नहीं राते हैं, लेकिन हमें जो है कि इस बात पर गर्ब करना चाहिए, अज सुप्रीम कोट का हमें जो है कि धन्यवादी होना चाहिए, कृतग्यातर प्रकाट करना चाहिए कि 5 जन्मरी 2011 को पहली बार जस्टिस काटजू और जस्टिस ग्यान सुधा मिस्रा का जो खंटपीठ है उन्होंने फैसला दिया उन्होंने कहा आदिवासी ही भारत के आसली निवासी है ये फैसला जो है वो एक केस था महारास्टर का कैलास एमाम अन्न बनम महारा सरकार ये फैसला हमारे लिए बहुत महत्पून है देश में ऐसा कोई भी फैसला सुप्रीम कोट का नहीं आया है जिसने किसी को कहा होगा कि भारत के ये लोग जो है कि भारत के असली निवासी है पहली बार कैलास बनम अन्न यों महारास्टर सरकार के मसले पर सुप्रीम सुप्रीम कोट का निरने कैलास बनम अन्न भारत सरकार हमारे लिए बहुत महत्वा रखता है वो इसलिए महत्वा रखता है कि पहली बार कोई दस्तावेज में आदिवासी शब्द का उप्योग किया गया है और उस जज्जमेंट में लिखा गया है आदिवासी शेडूल ट हैं और उन्होंने पूरा जनसंख्या को भी कोट किया है उन्होंने कहा है कि भारत का आठ प्रतिशत आदिवासी ही भारत का असली निवासी है यही लोग भारत के मालिक हैं और बाकी 22 प्रतिशत लोग बाहर से आये हुए अकर्मनकारी या व्यपारी के संतान है यह सुप्र के लिए दे देता सुप्रीम कोड तो हम लोगं के वो लोग अधिवसियों को मार मार के ज़ह की बाहर निकाल देते या गुलंब बना देते आपना, लेकिन इस जज्ज्मेंन को जान वुज के दबा दिया गया, इस जज्ज्मेंन का जिस तरा से पचार परसर किया जना था, नहीं किया गया है सात्यों मैंने कोशिस किया है मैंने एक छोटा किताब लिखा है सुप्रीम कोट के फैसले और आदिवासी अधिकार इस तरह की किताबें बरे प्यमाने पर लिखा जाना है आप लोग भी लिखिये हम मैं चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा लोग लेखक बने सैकड़ो हजारो लोग लेखक बने सहितिकार बने कभी बने इतिहासकर बने हमें बनना पड़े गाओ लिखना पड़ेगा लगातार इन बातों कूठाना पड़ेगा तब जो है कि यह हमारा अधिवासी पहच्चान स्थापित होगा और इसी बात से डरते हैं यह बाहर से आये हुए आरी Log कहके हम लोगों को बोलता है ये लोग हिंदू है इस तरह हमारा पहचान से खिलवार कर रहा है उसका परिणाम क्या हो रहा है जो हिंदू धर्मानते हैं या सरना धर्मान रहा है उनको भी मैं देखता हूँ आपने नाम सरनाम के साथ लड़की लड़कियों का लिखते हैं कुम गर्व से काना है हम आदिवासी शद सर्मनाक नहीं है या एक नीचपन नहीं है हमारा पाश्चान का सवाल यह हमारे पाश्चान देता है यह बताता है कि हमें आदिवासी हैं हमें भारत देश के प्रथम निवासी हैं इसलिए आपको गर्व से काना चाहिए आदिवासी आपक सांस्कृति भासा पाश्चान स्वासासान अपना जल जंगल जमीन के बारे में बताईए हम भारत के असली निवासी हैं हम आधिवासी हैं तो आज इतना ही आपको धन्यवाद जुहार